अगली खबर गौालियर से आ रहे हैं जहां मुख्विर की निसान देहे पर नकली नोट छाप कर उनका कारोबार करने वाले दो सातिर बदमासों को पुलिस ने पकड़ने में सफलता हासिल की है यह बदमास एक किराय का कमरा लेकर यहां नकली नोट का रैकेट चला रहे थे पुलिस को कमरे की तलासी लेने पर 500 और 100 रुपए के नकली नोट के अलावा नोट छापने की स्कैनर प्रिंटर और बॉन्ड पेपर भी मिले हैं फिलाल पुलिस ने पकड़े गए दोनों आरूपियों के खिलाफ मामला दर्च कर नकली नोटों के रैकेट में सामिल अनने लोगों के बारे में पुछनाच सुरू कर दी है पुलिस का मानना है कि पूछताच करने पर सहर में खफाए गए नकली नोटों के बारे में और जानकारी मिल सकती है आपको बता दे कि SSP अभित सामगी को मुख्विर से खबर मिली थी कि माधो गंज थाना च्षेतरी लाके में गुढाय स्थेते कृष्णा कालोंी में कुछ लोग 500 और 100 रुपे के नकली नोट छपा कर बाजार में चला रहे हैं इस पर क्राइम ब्रांच अडिशनल स्पी राजिर डंडोतिया को परदाफास करने की जिम्मेदारी सौपी गए CSP मुरार रिशी केस मीडा, CSP लशकर छियाज केम के मार्क दर्शन में थानाप्रभारी Crime रांच निरिक्षक दामोदर गुपता वा थानाप्रभारी माधागंज निरिक्षक महेश सर्माद्वारा थाना Crime रांच वा थाना माधागंज पुलिस की सज़ती टीम बनाकर कृष्णा कालोनी गुढ़ा में तस्दीक हेतु भेजा गया पुलिस ने एक मकान के अंदर जाकर देखा तो वहाँ पर दो लोग मिले थे तथा कमरे के अंदर ही कलर, पिंटर, डेक्स्टॉप, स्कैनर तथा बॉन्ड पेपर रखे मिले पूछनाच की तो एक ने अपना नाम बंटी कुस्वाहा वा मनूझ कुस्वाहा बताया कमरे में मिले दोनों संदिकधों की तलाशी लेने पर उनके पास से पुलिस टेम को 5-500 के 12 नकली नोट और 100-100 रुपय के 11 नकली नोट प्राप्त किये गए पकड़े गए आरूपी थाना पुरानी छाबनी वा थाना थाटी पुर छेटर के रहने वाले हैं पुलिस ने पोंचताच की तो पता चला कि 15 दिन पहले ही दोनों ने यह कमरा किराये पर लेकर नकली नोट बनाने का धंधक कर रहे थे हलाकि वह इस बात से हैरान है कि वह अपना काम इतनी साबधानी से करते थे कि किसी को भनक तक नहीं होती थी फिर पुलिस तक उनकी यह खबर कैसे पहुँच गई आरोपियों ने बताया कि वह प्रति दिन 3-4,000 रुपए स्कैनर से स्कैन कर बॉंड पेपर पर कलर प्रिंटर से प्रिंट निकालते थे और असनी नोट की साइज में कटिंग कर उसको बाजार में चला देते थे नकली नोट इतने अच्छे तरीके से छापते थे कि किसी को सक भी नहीं होता था 100 रुपए से पुरिया और 500 का नोट शराब की दुकान पर चलाते थे 100 रुपए का नकली नोट वह लोग पुरिया या बीड़ी लेने में चलाते थे वह 500 रुपए के नकली नोट को यह लोग शराब की दुकानों वा सबजी मंडी में चलाते थे यह लोग नकली 100 रुपए का नोट देकर 20 रुपए का सामाल लेते थे तथा 500 रुपए के नकली नोट देकर 50 या 100 रुपए का सामाल लेते थे पकड़े गए दोनों आरोपियों के द्वारा अभी तक बाजार में कितने नकली नोट चलाए जा चुके हैं इसके संबंध में पूछताच की जा रही है पुलिस सब पकड़े गए दोनों आरोपियों से इस रैकेट में सामिल अन्य लोगों के बारे में भी पूछनाच कर रही है साथी पुलिस यह भी जानकारी उठा रही है कि इन दोनों आरोपियों ने अब तक सहर में कितने नोट खपाए हैं बोटन उस्तों नोट क्टिंग का टटर मिल गया सबस्कですね गीवा में अब कैंसर का सफल उप्चार और आपरेशन की सुविधा उपलब्थ है हमारे यहां मिल रहा है आयश्मान भारत निरामय योजना का लाब आयश्मान जन आरों के योजना के तहट सभी प्रकार के मेडिकलेम की सुविधा उपलब्ध है हमारे यहां लेजर कैंसर, अस्थी रोग, एंडोस्कोपी, लेप्रोस्कोपी एवं प्रसूती रोग का अनुभवी चिकित्सकों के द्वारा उप्चार किया जाता है कैंसर के इलाज एवं आपरेशन अबरीवा के नैशनल हस्पिताल में उपलब्ध है नैशनल हस्पितल के संचालर डॉक्टर अखिलेस पटेल के द्वारा उपलब्ध करवाई जा रही हैं सभी सुविधाएं आइसमान से संबंधित किसी भी प्रकार की जानकारी के लिए संपर्क करें मोबाइल नंबर 9691288560 या फिर संपर्क करें 756683551 पर हमारा पता है नैशनल हस्पितल समानतिराहा रिवा संपर्क करें 07662359974 या फिर संपर्क करें 860028859900 पर